सबसे पहले मुझे कमेंट करके ये बता दो कि आज से आप पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो कि नहीं, क्योंकि आपने बोला था कि सर मंडे से हम पढ़ना स्टार्ट कर देंगे और मंडे से हम लगातार बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, क्योंकि न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अकॉर्डिंग दोस्तों बहुत सारे चेंजेस हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि First Year Engineering में अगर आप एडमिशन ले रहे हो, चाहे आप जो भी यूनिवर्सिटी से हो, तो क्या-क्या चेंजेस और क्या-क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस करना होगा। 10 Major ChangesAll क्या हैं जो पहले अलग था, अब आपको अलग तरीके से डील करना होगा। यहाँ पे मैं आपको सब चीजें बताने वाला हूँ, इसलिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप Engineering में जा रहे हो तो आपको ये पहले से ही पता होना चाहिए भाई अब पैटर्न क्या होने वाला है, कितने मार्क्स के पेपर्स होने वाले हैं, सभी चीजों के बारे में यहाँ पे मैं डिस्कस करने वाला हूँ। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है दोस्तों। आपको पता होना चाहिए कि Pradeep Giri Academy जो हमारा एप्लीकेशन है वहां पे हमारे ऑलरेडी कोर्सेज स्टार्ट हो चुके हैं। Engineering मैथमेटिक्स 1 के तो बहुत सारे यूनिवर्सिटी के लगभग एक एक लेसन भी कवर होने वाले हैं नए syllabus के अकॉर्डिंग दोस्तों, और पूरे के पूरे नए वीडियोज मैं बना रहा हूं, अगर आपको पता होगा तो। तो दोस्तों अगर आपको जुड़ना होगा तो आप Pradeep Giri Academy application को डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, और साथ में बाकी का जो syllabus है वो जल्दी ही आपको एप्लीकेशन के ऊपर दिखाई देगा। दोस्तों अब बहुत ही मेहनत से मैं यूट्यूब पे भी आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, तो याद से इस वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों तक और वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को याद से सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीजों की। दोस्तों देखो, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 जैसे ही आया, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज ने अपने अपने syllabus में चेंजेस लाए। अगर मैं बात करूं तो इस बार से बहुत सारे यूनिवर्सिटीज ने 2024 और 25 के अकॉर्डिंग बहुत सारा चेंजेस ला दिया अपने अपने syllabus में। अगर मैं बात करूं, जैसे आ, मैंने आपको एक वीडियो बनाया था, एसपीपीयू ने, पुणे यूनिवर्सिटीज ने अपने syllabus में चेंजेस लाया, मुंबई यूनिवर्सिटीज ने अपने syllabus में चेंजेस लाया, श्री छत्रपति शिवाजी महाराज यूनिवर्सिटी ने अपने syllabus में चेंजेस लाया। ऐसे बहुत सारे यूनिवर्सिटीज हैं जिन्होंने न्यू एजुकेशन पॉलिसीज के अकॉर्डिंग अपने syllabus में चेंजेस लाया है। तो मेरा सबसे पहला पार्ट ये syllabus, देखो न्यू एजुकेशन पॉलिसीज के अकॉर्डिंग जितने भी यूनिवर्सिटीज में आप एडमिशन ले रहे हो, जो भी यूनिवर्सिटीज में, मैंने एग्जांपल के लिए बताया, तो सबसे पहला पार्ट है कि आपको देख लेना है syllabus में क्या चेंजेस है। आप पता चला कुछ भी पढ़े जा रहे हो, बहुत दिक्कत हो जाएगा। syllabus में कुछ ना कुछ बहुत Major ChangesAll किए गए हैं। चेंजेस मैंने बोला कि पहले की तरह syllabus है, बट एक दो पॉइंट पे उन्होंने बहुत अच्छा चेंजेस किया है। कहीं पे हो सकता है कि उन्होंने syllabus में से कुछ पार्ट हटा दिया है, इसलिए आपको ऐसे टीचर से पढ़ना है जिसको प्रॉपर सभी चीजों के बारे में अच्छे से पता है। बहुत सारे पार्ट में से syllabus में से बहुत सारी चीजों को उन्होंने रिड्यूस कर दिया है। कहीं पे एक दो पार्ट्स उन्होंने नया रखा है। नया पार्ट्स लाने में मतलब ज्यादा उन्होंने तकलीफ नहीं रखा है, पर बहुत सारा जो पुराना पार्ट है उसको उन्होंने साइड कर दिया है। कहीं पे कुछ चीजें उन्होंने जो साइड की है वो हमारे लिए अच्छी भी है, कहीं पे हमारे लिए सही भी नहीं है, वो मैं बात करूंगा आपसे।
अब देखो दोस्तों, First Year Engineering में अगर मैं एक बात करूं, जैसे पुणे यूनिवर्सिटी ने एक नया, जो syllabus में एक नया पार्ट लेकर आए हैं वो fundamental of programming languages. First semester में अगर आप देखने को देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं, आप आराम से कर सकते हो। मुंबई यूनिवर्सिटीज़ ने अपने अपने syllabus में बहुत चेंजेस किया, आ, पर उसमें से अगर आप देखोगे तो उन्होंने बी डबल ई का जो syllabus था उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट उन्होंने ऐड कर दिया। साथ में दोस्तों ऐसे आप भी जिस यूनिवर्सिटीज में एडमिशन ले रहे हो तो सबसे पहले उस यूनिवर्सिटीज के नोट डाउन कर लो कि पहले जैसे ही आपका एडमिशन कंफर्म होगा तो पहले आपको यूनिवर्सिटीज का syllabus देखना है, syllabus में क्या क्या चेंजेस है, पहला ये। सेकेंड पार्ट दोस्तों, एग्जाम का पैटर्न। जैसे अगर मैं बात करूं, मुंबई यूनिवर्सिटी ने अपने एग्जाम के पैटर्न को चेंज कर दिया। आज से जो 10 साल पुराना वो पैटर्न फॉलो कर रहे थे, फिर से उन्होंने वही पैटर्न पे आ गए हैं, वो 60-40 पैटर्न। 60-40 पैटर्न मतलब मुंबई यूनिवर्सिटीज में पहले 80 मार्क्स के पेपर होते थे, अब उन्होंने कितने मार्क्स का पेपर कर दिया दोस्तों, 60 मार्क्स का, मतलब एंड सेम की तरह। और ये जो 40 है वो 20-20 मार्क्स यूनिट टेस्ट कर दिया, जो पहले भी होता था। बट पहले क्या होता था कि ये 20 मार्क्स का होता था, उसको एवरेज निकालते थे 20 में, पर अब वो 40 में से कंसिडर करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ा चेंजेस है दोस्तों। अब इसकी वजह से बहुत सारी चीजें चेंजेस होगी। तो ऐसे बहुत सारे यूनिवर्सिटीज में चेंजेस हुए हैं, वो आपको पता होना चाहिए। जैसे अगर मैं पुणे की बात करूं, पुणे वालों का 70 मार्क्स का पेपर होता था, इस बार भी 70 मार्क्स का ही पेपर होने वाला है। बट इनका जो 30 मार्क्स का पेपर होता था वो इन सेम होता था, बट अभी क्या होगा, ये 70 मार्क्स का पेपर 100% syllabus पे होगा। पहले 100% syllabus पे नहीं था, बस 4 यूनिट्स पे होता था, बट ये 100% syllabus. तो ये एक Major ChangesAll है जो पुणे यूनिवर्सिटी को बहुत ही इन्होंने टफ कर दिया है। जो पहले कैसे होता था कि दो पार्ट्स में रहते थे तो थोड़ा सा रिलैक्स रहता था, बट यहाँ पे एक सबसे बड़ा ये प्रॉब्लम आ गया है दोस्तों। इसकी वजह से अब क्या क्या चेंजेस होने वाला है। सबसे पहली बात, अगर बुक्स जो है, अगर आप अभी जाके बुक्स परचेस कर रहे हो तो लास्ट में ऐसा हो जाएगा कि थोड़ा बहुत आपको तक देखो, मैंने बोला ना syllabus में अराउंड फाइव टू टू फाइव परसेंट इतना छोटा Major ChangesAll है, कोई ज्यादा नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए। इवन मैं बोल सकता हूँ कि 10% के आसपास चेंजेस है, पर 10% बहुत ज्यादा मैंने बोल दिया, तो ज्यादा चेंजेस नहीं है। तो बुक्स आप प्रीवियस बुक्स भी फॉलो कर सकते हो, अगर किसी ने ले लिया तो कोई दिक्कत नहीं है। बट मैं बोल रहा हूँ कि अगर जैसे ही आप कॉलेज में जाते हो उसके बाद अगर आप बुक्स लेते हो, अभी कैसे नए बुक्स आएंगे, नए पैटर्न उसके ऊपर लिखा होगा 2024 पैटर्न के अकॉर्डिंग, तो आप जिस भी यूनिवर्सिटीज में हो बुक्स के चक्कर में अभी मत भागो, आप आराम से अभी पढ़ते जाओ। जैसे ही कॉलेज में जाओगे कुछ दिनों में जल्दी तो बुक्स आएंगे नहीं, तो आपको प्रीवियस बुक्स ही फॉलो करने होंगे, प्रीवियस नोट्स सभी चीजें अवेलेबल होती है, तो आप वहां से भी कवर कर सकते हो। पर आपको टेंशन ये नहीं लेना है कि बुक्स में Major ChangesAll होगा, बट बुक्स जो है नए पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर मिल जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जो जो टॉपिक स्किप है वो उस बुक में से क्या हो जाएगा, जो टॉपिक हमारे syllabus से कैंसिल किया है, नया आ गया है, तो उसमें से हट जाएगा। तो सबसे ज़्यादा आपको हेल्प आपका बुक्स करेगा। बाकी जो हमारे कोर्सेज में है तो उनको बुक्स की भी जरूरत नहीं पड़ती है। पीवाईक्यूज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों। देखो जिस भी यूनिवर्सिटीज में अगर आप एडमिशन लेते हो First Year Engineering में पीवाईक्यूज का बहुत ज़्यादा रोल होता है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा टेंशन ये है कि सर ये पीवाईक्यूज कहाँ से मिलेंगी, अब तो पैटर्न नया आ गया ना। तो दोस्तों मैं आपको ये पूरा हेल्प मैं आपको करने वाला हूँ। पीवाईक्यूज हर टॉपिक पे मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। आपके यूनिवर्सिटीज का आप नीचे नाम लिख दो। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि आप अपने यूनिवर्सिटी का जितना ज़्यादा कमेंट करोगे, मैं फिर उस यूनिवर्सिटी वाइज आपको बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड करूंगा। पीवाईक्यूज की जिम्मेदारी मेरे ऊपर रख दो कि हर syllabus का हर टॉपिक में से कौन सा पीवाईक्यूज प्रीवियस ईयर में था, क्या था, वो मैं आपके लिए मेहनत करूंगा, बैठ के मैं सभी चीजें आपके लिए कवर कर दूंगा। तो पीवाईक्यूज भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अब syllabus चेंज है तो कौन से पीवाईक्यूज हमारे लिए अब बस जरूरी है। हो सकता है कि कोई 10 साल 50 साल पुराना पीवाईक्यूज है, वो क्या अपने लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसमें इस टॉप ये जो मेजर चेंजेस है इसके अंदर मैं आपको हेल्प करूंगा जरूर। आप ये जो मेरा वीडियो है ये देखने के बाद आप बहुत अच्छा कमेंट करोगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों यूनिट टेस्ट। अब जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं वहां पे यूनिट टेस्ट का रोल जो है दोस्तों वो बहुत ही ज्यादा बढ़ चुका है। हम कैसे ट्वेल्थ का पेपर दे के आते हैं तो ट्वेल्थ में यूनिट टेस्ट का वैल्यू नहीं रहता, बट यहाँ पे भाई यूनिट टेस्ट के मार्क्स कंसीडर होते हैं। अगर मैं मुंबई यूनिवर्सिटी की बात करूं तो भाई अब 40 मार्क्स तो बस आपको यहाँ ही से मिलेगा, मतलब पॉइंटर लाने का बहुत अच्छा चांस है। पुणे यूनिवर्सिटी 30 मार्क्स यूनिट टेस्ट में ही आ गया अब। तो ये सब चीजें जो है वो आपके लिए बहुत अच्छा हो गया है कि बहुत सारे ऐसे अलग अलग यूनिवर्सिटीज हैं, यूनिट टेस्ट का रोल अब आपका कैसा हो गया, बढ़ गया। तो यूनिट टेस्ट मतलब आपको अच्छे से पढ़ना है। जैसे ही आप कॉलेज में जाओगे तो मैंने बोला कि वन मंथ के आसपास आपको अराउंड दो से दो से तीन यूनिट के आसपास का, दो यूनिट तो लगभग रहेगा आपके यूनिट टेस्ट में। साथ में दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है पैटर्न, यस वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखो दोस्तों पहले कैसा होता ना, देखो अभी मुंबई यूनिवर्सिटीज के जितने भी पेपर्स अवेलेबल हैं वो 80 मार्क्स के पेपर अवेलेबल है अभी तक, बट मुंबई यूनिवर्सिटीज में अभी क्या कर दिया, 60 का पैटर्न ला दिया। तो अब ये बहुत बड़ा टेंशन आ गया कि सर प्रीवियस ईयर पेपर का क्या होगा, पैटर्न क्या होगा। पहले कैसे होता था, उनका जो पैटर्न चलता था 20 मार्क्स स्टार्टिंग का क्वेश्चन था, तो सर वो नया पैटर्न क्या है वो भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो आप भी जिस यूनिवर्सिटीज में हो, अगर आपका ये मार्क्स वाला सिस्टम चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से ओवरऑल इंपैक्ट होगा कि कौन सा लेसन अब कितने मार्क्स के लिए आएगा, वो वेटेज भी अब हर लेसन का चेंज हो जाएगा। तो क्योंकि यहाँ पे मार्क्स चेंज हुआ ना, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए आपको पता होना चाहिए कि अब मुझे कौन से लेसन पे ज्यादा फोकस करना है। अब लेसन के फोकस भी धीरे धीरे अब क्या हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। हर चीजों में मैं आपको हेल्प करूंगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। जैसे अगर आप देखोगे यहाँ पे पुणे यूनिवर्सिटीज पहले क्या करता था, 70 मार्क्स का पेपर चार लेसन पे लेता था, मतलब चार यूनिट के ऊपर 70 मार्क्स का पेपर है, पर आज फाइव यूनिट्स पे ले रहा है। बोलने के लिए फाइव है, वो सिक्स यूनिट के बराबर है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे नोट्स, अब बहुत सारे आपके पास नोट्स आएंगे, जो नोट्स नोट्स आपके पास जो रहेंगे वो प्रीवियस ईयर syllabus के ऊपर रहेगा, तो आपको ये भी ध्यान रखना है। नोट्स देखो कुछ ज्यादा चेंजेस नहीं होता, वो नोट्स भी चल जाएगा, बट उस नोट्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कुछ ऐसे टॉपिक्स नहीं है कि बहुत सारे लोग इतने आलसी रहते हैं कि वो पूरा का पूरा नोट्स आपको वही वाला दे देंगे। तो फिर उसमें बस आपको ये ध्यान रखना है, जब आपको कोई भी टीचर्स कॉलेज में भी अगर नोट्स दे रहे हैं तो ये ध्यान रखना है कि जो नया syllabus है वो नए syllabus से मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो बस आपको उस नोट्स में से एक चीज का ध्यान रखना है कि जो हमारे syllabus में से टॉपिक रिड्यूस है वो नहीं पढ़ना है, बस ये चीज का ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों, ये होने के बाद next part passing criteria, very very important. देखो दोस्तों Engineering में मोस्टली 80%, सॉरी 80 बोल रहा हूँ, 40% पासिंग क्राइटेरिया होता है। जैसे पहले 80 मार्क्स का अगर किसी यूनिवर्सिटीज में पेपर होते हैं तो उनका पासिंग क्राइटेरिया 32 रखा जाता है। बट अगर 60 मार्क्स अब आपका पेपर हो गया, जैसे मुंबई का पेपर 60 हो गया, तो पासिंग क्राइटेरिया अब चेंज हो गया दोस्तों। तो ये आपको पता होना चाहिए कि 40%, तो ऐसे अलग-अलग यूनिवर्सिटीज का अलग-अलग पासिंग क्राइटेरिया है, तो वो आपको पता होना चाहिए कि पासिंग क्राइटेरिया मेरे यूनिवर्सिटी का कितना है। जैसे बहुत सारे यूनिवर्सिटी 100 में से बोलते हैं कि मेरे को, अ, 100 में से, अ, 40 मार्क्स, अ, चाहिए 100 में से। कुछ ऐसे यूनिवर्सिटीज बोलते हैं कि जो आपका इंटरनल यूनिट टेस्ट होता है, यूनिट टेस्ट जो है उसमें भी केटी कंसिडर किया जाता है। जैसे मुंबई यूनिवर्सिटीज में यूनिट टेस्ट में भी अगर आपको केटी है तो वो भी एक केटी कंसिडर होगा। तो ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए। बहुत सारे यूनिवर्सिटीज बोलते हैं कि 70 में से कम से कम कुछ नहीं तो आपको 28 मार्क्स स्कोर करना ही है, ऐसे भी बोलते हैं। तो अपने अपने यूनिवर्सिटीज में पासिंग क्राइटेरिया भी आपको ध्यान रखना है। आप नीचे कमेंट करोगे तो मैं आपको बता दूंगा। जैसे, अ, मुंबई का ये हो गया, ये पासिंग क्राइटेरिया हो गया, 70 मार्क्स का पेपर है तो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट है दोस्तों कंक्लूजन। ओवरऑल कंक्लूजन क्या है न्यू एजुकेशन पॉलिसी से। न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग ये कंक्लूजन है कि आपको अब syllabus जो है वो नए सिरे से आपको शुरुआत करना चाहिए। अगर आप देखोगे मैं एप्लीकेशन पे जो लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा हूँ सभी लेक्चर्स नए बना रहा हूँ। मैं आपको पुराने लेक्चर्स भी प्रोवाइड कर सकता था, बट मोस्टली मेरा फोकस है कि जो जो मेन मेन टॉपिक्स है सभी लेक्चर्स आप नए देख रहे हो, तो ये एक है। दूसरी चीज कि आप जब बुक्स ले रहे हो तो अभी आप बुक्स के पीछे मत भागो, बुक्स जो नया आएगा तो। तीसरी चीज, syllabus में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है, syllabus में अराउंड 5% के आसपास चेंजेस है, तो बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी आए, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आए। चौथी चीज़ दोस्तों, ये वीडियो जो यहाँ तक देख रहा है वो प्लीज़ कमेंट करना, नहीं तो बहुत सारे लोग आधा अधूरा वीडियो देखेंगे, आधा अधूरा ज्ञान लेंगे, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो मैंने बनाया है। तो अगर यहाँ तक अगर आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना, सर मैंने लास्ट तक वीडियो देखा है, तो आपको सच में एक ओवरऑल नॉलेज आया होगा। प्रदीप गिरी अपडेट चैनल पे मेरा भी एक वीडियो आने वाला है, उसमें मैं यूनिवर्सिटीज वाइज बहुत सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो दोस्तों ये है।
सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों पासिंग क्राइटेरिया, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ओवरऑल अगर आपको ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए तो आप आराम से अपनी चीज़ों को क्या कर सकते हो दोस्तों, कवर कर सकते हो। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।